आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और BIOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
हेलो गाइस, इस क्वेश्चन में हमें बोला है मैच द फॉलोइंग। ओके, तो कुछ हमें हमें कॉलम्स वन में स्ट्रक्चर्स दे रखे हैं और कॉलम टू में हमें दे रखे हैं एनिमल्स जिसके अंदर वो अकर करते हैं। तो हमें यहाँ पे करेक्ट मैचेस बताना है। सबसे पहले क्या कह रहा है, Operculum. Operculum बेसिकली अपना क्या होता है, एक स्ट्रक्चर होता है, कह सकते हैं किसका, कार्टिलेजेस का। ये देखो, ये प्रेजेंट होता है किसके अंदर, बोनी फिशेस के अंदर, बोनी फिशेस के अंदर, ठीक है। इसका फंक्शन क्या होता है, ये कवर करता है किसको, गिल्स को। कार्टिलेजिनस फिशेस में आपको देखने को नहीं मिलेगा, कार्टिलेजिनस फिशेस के अंदर Gill slits जो होते हैं ऐसे ही एक्सपोज होते हैं, लेकिन बोनी फिशेस के अंदर यहाँ पे एक कार्टिलेजिनस स्ट्रक्चर यानी कि Operculum से ये कवर्ड होते हैं। ओके, और अपनी बोनी फिशेस जो होती हैं उसको हम क्या कहते हैं, Osteichthyes. तो यहाँ पे अपना क्या आ जाएगा, Osteichthyes, ठीक है। तो फर्स्ट के साथ यहाँ पे एच हो जाएगा। आते हैं हम सेकंड पे, Parapodia. Parapodia जो होते हैं ये अपने अपेंडेजेस होते हैं जो हमें देखने को मिलते हैं किसके अंदर, नीरीज के अंदर, ठीक है। और नीरीज जो होता है अपना ये बिलोंग करता है किससे, Annelida से। तो उसको हम यहाँ पे लिख देते हैं। Parapodia अपने क्या होते हैं, ये फ्लैट, ठीक है, फ्लैशी, फ्लैशी और हॉलो वर्टिकल फ्लैप्स होते हैं, हॉलो वर्टिकल फ्लैप्स, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो पोर्शन है या सिर्फ ये पीछे वाला portion, this is our Parapodia. और ये बियर करते हैं, यहाँ पे आपको एक डार्क कलर स्ट्रक्चर दिख रहा होगा जिसको हम क्या कहते हैं, सीटे, ठीक है। ये सीटे जो होते हैं कैसे होते हैं, काइटिनस होते हैं, वी कैन से काइटिन के बने होते हैं। और इनका मेन फंक्शन क्या होता है, Parapodia जो होते हैं इन सीटेज को मूव करते हैं और हेल्प करते हैं किसके अंदर, लोकोमोशन के अंदर। ओके, तो अपना जो Parapodia था इसको हम यहाँ पे साइड में लिखते रहते हैं। फर्स्ट के साथ क्या आ रहा था अपना यहाँ पे एच, सेकंड इज Parapodia, और Parapodia के साथ अपना क्या आ रहा है यहाँ पे ई, Annelida. Scales थर्ड पे आते हैं, ठीक है। Scales जो होते हैं हमें ये देखने को मिलते हैं किसके अंदर, रेप्टाइल्स के अंदर, ठीक है। अब आपको लग रहा होगा कि Chondrichthyes जो होती हैं या अपनी जो फिशेज होती हैं वहाँ पे भी Scales प्रेजेंट होते हैं, लेकिन उनसे भी ज़्यादा प्रोमिनेंट जो होता है हमें देखने को मिलता है किसके अंदर, Reptilia के अंदर। वहाँ पे उनका क्या फंक्शन होता है कि जो वाटर लॉस होता है बेसिकली बॉडी के थ्रू उसको प्रिवेंट करते हैं और कहीं ना कहीं उनको प्रोटेक्शन में भी पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। तो थर्ड के साथ यहाँ पे अपना आ जाएगा डी, Reptilia. आते हैं फोर्थ पे Comb plates. तो Comb plates जो होती हैं ये हमें देखने को मिलती हैं किसके अंदर, Ctenophora के अंदर। यहाँ पे देखो ये एक कॉम्ब लाइक प्लेट्स होती हैं। अब कॉम्ब लाइक क्यों, मान लो एक ये प्लेट है, ठीक है, इसके ऊपर प्रेजेंट होते हैं सीलियास। अब ये सीलियास तो प्रेजेंट है लेकिन ये किसकी तरह देखने को लग रही है हमें, कॉम्ब की तरह। दैट्स वाई इसको हम क्या कहते हैं, Comb plates. और इनका फंक्शन क्या होता है कि अपने टीनोफोरन्स को लोकोमोशन में करती हैं हेल्प, ठीक है। तो फोर्थ जो था फोर्थ के साथ यहाँ पे क्या आ जाएगा, अपना Ctenophora दे रखा है हमें ए में, ठीक है, तो फोर्थ के साथ आ जाएगा ए, ये है यहाँ पे ऊपर इसके डी, कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट पे आते हैं Redula. तो Redula जो होता है अपना, ये क्या है, एक रेस्पिंग ऑर्गन है जो हमें देखने को मिलता है किसके अंदर, Mollusca के अंदर, रेस्पिंग ऑर्गन, ठीक है, ये हमें किसमें देखने को मिलता है, Mollusca के अंदर। इसके ऊपर प्रेजेंट होते हैं chitinous teeth, chitinous teeth present होते हैं जो फूड को स्क्रैप वगैरह करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो Redula का अपना क्या है, फिफ्थ, और उसके साथ आ जाएगा Mollusca जो रिप्रेजेंट कर रहा है बी से, तो फिफ्थ के साथ आ गया बी। Hairs ये हमें देखने को मिलते हैं किसके अंदर, मैमल्स के अंदर, तो ये तो बहुत ईजी था, ठीक है। Hairs जो यहाँ पे ये देखने को मिलते हैं मैमल्स के अंदर, और mammal is represented by G, okay. क्या फंक्शन होता है इनका, ये बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करते हैं। Choanocytes, Choanocytes ऐसे समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन अपने जो Choanocytes होते हैं इसका दूसरा नाम क्या है, कॉलार सेल्स, ठीक है। और ये प्रेजेंट होते हैं किसके अंदर, Porifera के अंदर, एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसके अंदर, कैनाल सिस्टम के अंदर। इनके पास प्रेजेंट होता है फ्लैजेला, ये फ्लैजेला जो होता है इनकमिंग वाटर को मूव करने में हेल्प करता है, और वो इनकमिंग वाटर जो होता है अपने साथ के लेके आता है न्यूट्रिएंट्स, जिसको ये कोलार यहाँ पे देखो सीलियस प्रेजेंट है, ये कोलार के थ्रू उसको अब्सॉर्ब कर लिया जाता है, और जो वेस्ट होता है उसको यहाँ से रिमूव भी कर दिया जाता है, ठीक है। तो बेसिकली Choanocytes और we can say collar cells हमें किसमें देखने को मिलते हैं, Porifera के अंदर, ठीक है। That is our C. तो यहाँ पे सेवन्थ के साथ आ जाएगा सी, सेवन्थ के साथ यहाँ पे क्या आ गया, सी आ गया। लास्ट अपना क्या है, Gill slits. तो Gill slits मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में बताया था, ये हमें देखने को मिलते हैं किसके अंदर, Chondrichthyes में और Cyclostomata में, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे अपना operculum होता है एब्सेंट, तो गिल्स जो होते हैं ऐसे ही एक्सपोज होते हैं, यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, ठीक है। तो एट्थ के साथ, एट्थ था अपना Gill slits, यहाँ पे Chondrichthyes किससे रिप्रेजेंट हो रहा है, एफ से, यहाँ पे आ जाएगा एफ, ओके। आप यहाँ पे दोनों का कंपैरिजन भी देख सकते हैं, यहाँ पे प्रेजेंट है operculum और इसके नीचे प्रेजेंट है गिल्स, ठीक है। तो बेसिकली स्लिट्स यहाँ पे देखने को नहीं मिलते जो कि हमें Chondrichthyes में देखने को मिलते हैं, ओके। Chondrichthyes और we can say cartilaginous fishes. Thank you so much.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।